मेरे बताए मेडिसिन्स और नेचुरल तरीका अपनाएँ trackman से stationmaster तक का सफ़र, कैसे मैंने अपना medical स्टैंडर्ड ए थ्री से बिलो था, ए थ्री था मेरा, से ए टू किया, कैसे करें अपने आँख को फिट सिक्स बाई सिक्स और सिक्स बाई नाइन में कैसे है फिट। नमस्कार साथियों, Arjun Coaching Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, रेलवे में प्रमोशन चाहिए तो आपको अपने आँख को फिट करना ज़रूरी है। मैंने जब नौकरी trackman की ज्वाइन किया था तब मुझे ए थ्री medical स्टैंडर्ड मिला था और मैं जब gdce जिसमें एस एम गार्ड सी सी टी सी का पोस्ट था तो भी मुझे ये भरोसा नहीं था कि मैं ए टू में फिट हो जाऊंगा। तो चलो शुरू करते हैं मेरी ये छोटी और महत्वपूर्ण जर्नी, कैसे मैंने अपनी आँख को ठीक किया, जो कि मैं पंद्रह साल से चश्मा लगाया हुआ था। दोस्तों, दो हज़ार सात से जब मैं दसवीं में पढ़ाई कर रहा था तब से मुझे चश्मा लगा हुआ था। तो बात है सितंबर दो हज़ार इक्कीस को मैंने gdce का फॉर्म अप्लाई किया। उस समय नोटिफिकेशन आया था दोस्तों, stationmaster का एक सौ तेरह पोस्ट, गुड्स गार्ड्स का तीन सौ इक्कीस पोस्ट और सी सी टी सी का फोर्टी फोर पोस्ट। तो ये मेरे लिए एक टर्निंग पॉइंट था, क्योंकि हम लोग को ज्वाइनिंग हुए लगभग दो सवा दो साल हुआ था, दो साल लगभग हुआ था और हम लोग के लिए gdce आ गया। फॉर्म अप्लाई करते टाइम मेरे साथ के एक सीनियर भैया भी थे, उन्होंने मुझे बोला एसएम को फर्स्ट प्रायोरिटी दो प्रशांत, जो होगा देखा जाएगा। तो मुझे दोस्तों उस समय उतना मन नहीं था, क्योंकि मुझे पता था कि मेरा तो मुझे चश्मा लगा है और मैं जब ज्वाइनिंग किया था तब भी मैं सोचता था कि भाई मेरा रेलवे में क्या होगा। तो चलिए ठीक है करके मैंने फर्स्ट प्रायोरिटी एसएम को रख दिया। उसके बाद मैं शाम को एक आई डॉक्टर के पास चले गया। ये बात सितंबर दो हज़ार इक्कीस की है। कोई भी एक वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ दोस्तों इस पर, और लगभग सतहत्तर हज़ार के ऊपर व्यूज़ है। फिर से मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ ताकि जो नए इसमें जुड़े हैं सब्सक्राइबर्स, व्यूअर्स या मेरे दोस्त, उन सभी लोग फिर से वही चीज़ तरोताज़ा होकर के देखें। ये कोई कहानी नहीं दोस्तों, ये रियल है, रियल स्टोरी है, मतलब कोई ये फेक स्टोरी नहीं है। तो शाम को दोस्तों उसी दिन मैंने आई डॉक्टर के पास चले गया। मैंने उनसे आई चेक कराया। डॉक्टर से मैंने पूछा, सर मेरा चश्मा हट सकता है क्या? तो डॉक्टर ने कहा, भाई हटना मुश्किल है, हाँ पावर ज़रूर कम हो सकता है। और इसी तरीके से आपको सभी लोग बोलेंगे।
इसके लिए आपको डेली पपीता, गाजर, अनार खाते रहना होगा अल्टरनेट डेज़ में। गाजर, पपीता, अनार, एक दिन गाजर खाइए, एक दिन पपीता और एक दिन अनार, मतलब एक एक दिन के अंतराल में, ऐसा सर ने बोला। और मैं एक आई ड्रॉप प्लस दवाई लिख रहा हूँ विटामिन ए का, उसको एक महीना खा के फिर चेक करवाने के लिए आना। तो दोस्तों मैंने डॉक्टर ने जैसे बताया वैसे ही लिया सभी फ्रूट्स और मेडिसिन्स को। और मैं उन दिनों नाइट ड्यूटी करता था। नाइट ड्यूटी दोस्तों बरसात पेट्रोलिंग चल रही थी उन दिनों हमारे सेक्शन में। वैसे जनरली होता नहीं है हमारे सेक्शन में, बट उस समय पेंड्रा रोड में मालगाड़ी गिरी हुई थी, इसके वजह से जहाँ जहाँ पुल हैं वहाँ वहाँ बरसात पेट्रोलिंग हो रहा था इंजीनियरिंग विभाग में। तो मैं चलते चलते जहाँ जहाँ लाइट दिखता था ना दोस्तों पेट्रोलिंग करते समय, वहाँ तक देखने की कोशिश करता था। मीन्स मैं अपने आई साइट को बढ़ाना चाहता था, दूर तक मैं देख सक-, सकूँ करके, क्योंकि दोस्तों ये भी एक एक्सरसाइज हो रहा था मेरे आँखों का। और मैं एक महीने मोबाइल से पढ़ना कम कर दिया था और सिर्फ बुक या ऑडियो सुनता था किसी लेक्चर का। मुझे खुद में कुछ चेंजेस दिखने लगा था दोस्तों, जब सर के द्वारा दवाई और ये जो नेचुरल चीज़ था गाजर, पपीता, अनार, इसमें दोस्तों बीटा कैरोटीन होता है। तो उसके बाद जब मैं एक महीना हो गया दोस्तों इसी तरीके से, जब मैं डॉक्टर के पास गया आई चेक करवाने, दोस्तों इसके बाद जो हुआ वो मेरे, मेरा लाइफ बदल के रख दिया। मैं six by nine, six by six सब पढ़ ले रहा था। डॉक्टर भी हैरान थे दोस्तों कि भला किसी का आँख एक महीने में कैसे ठीक हो सकता है। डॉक्टर का जो क्लिनिक है दोस्तों, महावीर आई क्लिनिक, पुराना बस स्टैंड राजनांदगांव में है, ये उनका एड्रेस है। डॉक्टर ने कहा कि अब आपको चश्मा पहनने की ज़रूरत नहीं है, Medical कब है पूछे उन्होंने, तो मैं बोला सर अभी टाइम है लगभग छः महीने। तो सर ने दवाई बंद करने को कहा और बस फ्रूट्स खाने को कहा, बाकी जो नॉर्मल डाइट है वो। मैंने ठीक वही किया। लेकिन वो दिन दोस्तों मेरे लिए लाइफ चेंजिंग मोमेंट था, क्योंकि वहाँ पर से मेरे को एक भरोसा हुआ कि हाँ चलो अब gdce की तैयारी पूरे मन से करते हैं। वैसे मैं N T P C C B T two का तैयारी कर रहा था, लेकिन फिर मैं gdce पर भी ध्यान देने लगा और पूरे मन से करने लगा कि क्या, और मैं अपने आसपास के भैया लोग को बोलता था कि इस तरीके से मैंने ठीक किया है। हालांकि उन लोग विश्वास नहीं करते थे और कोई भी विश्वास नहीं करता है, लेकिन कुछ चीज़ें भगवान लिख देता है दोस्तों अच्छे लोगों के लिए, ऐसा लगता है मुझे। मैंने ठीक वही किया।
और इस तरीके से मैं हर महीने गाजर, पपीता, अनार खाते गया और डॉक्टर से अपना आँख मंथली एक एक बार चेक करवाते गया। और दोस्तों आपको विश्वास नहीं होगा, मैं एक नहीं तीन से चार डॉक्टर से चेक करा लिया था। सबने कहा आपका आँख सिक्स बाई सिक्स हो गया है। और जब मेरा Medical हुआ 28 से 30 अप्रैल तक 2022 में बिलासपुर रेलवे Medical हॉस्पिटल में हुआ, मैं stationmaster का A2 Medical पास कर चुका था दोस्तों। ये मेरे लिए लाइफ का एक चेंजिंग मोमेंट था, क्योंकि मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि 15 साल से मेरा आई पावर माइनस पॉइंट सेवन फाइव था और मेरा चश्मा निकल जाएगा कभी। और रियल दोस्तों उन दि, उस दिनों के बाद से पिछले दो साल से होने वाला है, इस सितंबर 2023 में मेरे को दो साल हो जाएगा, मैं बिना चश्मा के काम करता हूँ, ड्यूटी पे जाता हूँ, पढ़ाई करता हूँ, टीवी देखता हूँ, मोबाइल चलाता हूँ, बट अब मैं पहले जैसे अपने आप को महसूस करता हूँ और ये चीज़ एक बहुत ही लाइफ चेंजिंग मोमेंट है दोस्तों। तो आप लोग भी छः महीने तक लगातार गाजर, पपीता, अनार खाइए और 25 से 30 दिन तक आप लोग ये मेडिसिन जो दिया है वाइटाकेंड वन, ये दोस्तों विटामिन ए की टेबलेट है और ये जो ब्रोमफेनिक ऑप्थेल्मिक सॉल्यूशन जो दिया है इसको आप लोग एक महीना ट्राई कर सकते हैं। बट ये चीज़ मुझे सूट हुआ दोस्तों, दवाई आप अपने डॉक्टर से परामर्श करके ही लेंगे। कमेंट्स में दोबारा ये ना पूछिएगा कि सर ये दवाई मैं खाऊं कि नहीं, ये चीज़ आपको डॉक्टर से पूछना होगा, क्योंकि ये मुझे सूट हुआ तो ज़रूरी नहीं कि आप सभी को सूट हो। और मैं ये भी हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं दे सकता कि आप सभी का चश्मा निकल जाए, बट ये है कि आपका आई विज़न ज़रूर इम्प्रूव होगा दोस्तों, जिस तरीके से मैंने आपको अपना एक्सपीरियंस बताया है। तो वीडियो कैसे लगा ज़रूर शेयर कीजिए दोस्तों। मैं एक साल बाद फिर से इस वीडियो को लाया हूँ ताकि आप सभी मोटिवेट रहें। और इसके बाद मैं आपको एक क्लिप बताऊंगा जिसमें आप रेगुलर कुछ एक्सरसाइज कर सकते हैं, है ना। सुबह आपको दोस्तों सुबह उठ करके जो एकदम जो सुबह भोर होता है तो सूर्य जब निकलता है उसको आपको देखना चाहिए, उसके बाद नहीं देखना चाहिए, बस पाँच मिनट वहाँ पर। और नंगे पाँव आपको घास में चलना चाहिए, रात को कैंडल में आँख को फोकस करना चाहिए। बाकी आप एक्सरसाइज video clip में देखिए। तो यहाँ पर ये देखिए दोस्तों, three eye exercises to improve your eye sight. पहला एक्सरसाइज, पहले आप पेंसिल को पास लाइए, फिर फोकस कीजिए, फिर दूर रखिए और इस तरीके से धीरे धीरे दस टाइम तक रिपीट करें एक दिन में। दूसरा एक्सरसाइज दोस्तों, अपने आँखों को क्लॉकवाइज कुछ सेकंड्स के लिए पूरा घुमाएं, रोटेट करें, फिर उसी को एंटी क्लॉकवाइज करें। तो इस तरीके से चार से पाँच बार करें दिन में। और तीसरा एक्सरसाइज है दोस्तों कि अपना आई को ब्लिंक एक बार और रिपीट करते हैं। पेंसिल को पास लाइए, और फोकस कीजिए, फिर दूर रखिए। इस तरीके से धीरे धीरे दस टाइम कीजिए। आँख को clockwise anti clockwise rotate कीजिए चार से पाँच बार दिन में और blink your eyes in between each set. और एक और एक्सरसाइज फिर से मैं कहना चाहूँगा कि ब्लिंक करें आँख को चार से पाँच बार मीन्स पहले को। तो ये वीडियो कैसे लगा दोस्तों? बिल्कुल trackman भी stationmaster बन सकता है अगर उनका आई कम भी हो आई पावर, तो ये वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए A2 तक। ओके दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।